फीजिकल बहुत टॉर्चर किया, जिसके सारे मेडिकल प्रूव मेरे पास है, मैं हॉस्पिटल में भी एड्मिट थी, इनोंने मुझे गला दबा के मारने की कोशिश किया, फंदा डालके, मेरे हस्बेंट और उसकी फैमिली मुझे धंकिया दिये रहें, और मुझे हरस्मेंट किया जा रहा है, जिसके सारे प्रूव मेरे पास है, call record है, और इनोंने मेरे मेरे मिल की जूट बोल के, मैरे टेररीस्ट हूँ, उसके बाद मेरे पर बहुत गंदे आलोप लगा गये है, जिसके वज़से सारे document लेके यहां आई हूँ, मैं जब pregnant हो गई तो इन्होंने मेरा abortion करा के इनकी मा और इन्होंने मिलके मेरा जूट बोलके abortion करवाया उसके बाद ये लोग ने मुझे छोड़ दिया मैंने उनसे contact करने की बहुत कोशिश की इन्होंने मेरे साथ contact ने किया उल्टा मुझे मार के मेरा passport लेगे चले गए तब मैं यहाँ पर बिमार होके बहुत बार hospital में अड्मिशन हुई तब भी इन्होंने मेरी कोई परवान ही की मैं काफी परिशान हो गई थी जब इन्होंने मुझे धंकी देना स्टार्ट किया जो ये लोग मुझे illegal immigrant बलके फसा देंगे तब मैंने थाना में जाके complain किया इस खातून का नाम शहाना सादिक है ये बांगला देश के चटगाउ जिले के ब्रह्मन बेडिया की रहने वाली है ये जब हिंदुस्तान आई थी तो इनकी आँखों में धेरो रंगीन खाफ थे लेकिन उनके वो सारे खाफ अब डरावने सपने बन गए हैं मार्च 2023 में शहाना की शादी कुलकाता के मुमिनपूर के रहने वाले मुहम्मद इश्तियाक एहमद से हुई थी शहाना के मताबिक उसके हाथों की मेंधी का रंग फीका पढ़ने से पहले ही उसके शोहर और सुस्राल वालों के चेहरों पर चढ़ा नकाब उतर गया नकाब पर उसके शोहर और सुस्राल वालों ने दुम के पहाँ तोंड डाले उसके साथ मार पीट की गई शहाना का इल्जाम है कि जबरदस्ती उसका एबॉर्शन तक करवाया गया शहाना का ये भी ल्जाम है कि उससे दहेज की मांग की जा रही थी लेकिन बांगलादेश से पैस आने के लिए उसे आतंगवादी कहा गया। इस दोरान उसके सोचनाल वाले उसके शोहर की दूसरी शादी करवाने के लिए लड़की भी तलाश करने लगे थे। जल्म जब हस से बढ़ गया तो उसने अकबालपूर थाने में रिपोर्ट तरच करवाई। जिसके बाद एक प कुछ दिनों के बाद उस पर फिर से जल्म होने लगे। मार पीट की गई। इस दोरान मेयर फिरहाद हकीम के कहने पर वो वाट गज थाने भी गई। पुलीस की मदाखलत के बाद उसे शोहर और सुसराल के जल्म से कुछ हद तक छुटकारा मिल गया। और वो बांगला दे लिए कराई गई जूटी शिकायतों के चलते उसका बांगला देश में भी रहना मुश्किल हो गया है। इसलिए शोहर और सुसराल के जल्म से परिशान सहाना अपने वतन को छोड़कर इनसाफ के लिए दर-दर की ठोकरे खा रही है। आए सुनते हैं बांगला देश की रह मौमिनपूर पोजिटिव इसके करीब रहते हैं। उनका पी-एस इकबालपूर है। आज प्रेस कंफरेंस करने का मकसद यह है कि मेरे हस्बेंट और उसकी फैमिली मुझे धंकिया दिये रहे हैं। और मुझे हैरस्मेंट किया जा रहा है। जिसके सारे प्रूब मेरे पास है कॉल रेकॉर्ड है और इन्होंने मेरे मेरे में भी बहुत बार इमेल किया जूट बोलके जो मैरे टेररिस्ट हूं। उसके बाद मेरे पर बहुत गंदे-गंदे आरोप लगाए गये है। जिसके वज़द से मैं सारे डॉकुमेंट लेके यहां आई हूं। शादी आपक करा कि इनकी मा और इनोंने मिलके मेरा जूट बोलके अबर्शन करवाया। उसके बाद यह लोग ने मुझे छोड़ दिया। मैंने इनसे कंटक करने की बहुत कोशिश की इन्होंने मेरे सथ कंटक नहीं किया। उल्टा मुझे मार के मेरा पासपूर्ट लेगे चले गए। तब मैं यहां पर बिमार होके बहुत बार हॉस्पिटल में अड्मिशन हुई। तब इनोंने मेरी कोई परवान ही की। मैं काफी परिशान हो गई थी। जब इनोंने मुझे धंकी देना स्टार्ट किया। जो यह लोग मुझे इल्लीगल इमिग्रेंट बोलके फसा देंग तो इनोंने मुचल किया वहां शम्स जमान अमंसारी थे उसके बाद इनकी मा और इनोंने मिलके बहुत ही टॉर्चर किया जिसके सारे एविडेंस मेरे पास है। मैं जब पुलिस को कंप्लेंड करती थी इस बारे मेरा कोई सुनता नी था तब मैं मतिया बुरुज में रह रही थी। सारा और्गनाइज इनके बहनोईन महमद नदीम ने किया। वही इनका देख भल करता था उस टाइम। मुझे अगर कोई भी प्रॉब्लम होती थी मेरा कोई आवास सुनने वाला कोई नी था और मुझे घर में भी बात करने नहीं दिया जाता था। मुझे घर से निकलने नहीं दिया जाता था। मैं दो दो बार भागने की कोशिश की इन्होंने मुझे भागने तक नहीं दिया। बाहर से लेके आ गया और मुझे बहुत मारा गया उस टाइम। आपकी शादी अरेंज मेरेज ही ही थी है यर लब मेरेज ही थी और कब उए थी शादी हम एक दूसरों को बहुत पहले से जानते थेwerk nelle मेरेज अरेंज्नी ही हुए थी कब उए राइंज अरेंज हूई थी 26 में 2023 को और कोट हुई थी 2030 3, 2023 शादी के वास सही आपके ओपर ये जुलम हो रहा है जी जब से मैं प्रीगमिंदी तब से मेरे पर जुलम हो रहा है अभी आप कहा रहते हैं किसके साथ रहती हैं अभी मैं अकेली हूँ मैं अभी अपने फैमिली के साथ हÍ रहती हूँ कहां रहती हैं बंगलादिस में रहती हूं आपने कम्प्लेंड किया थाने में गोड में गई अच्छली मैं दो बर एकबालपुर थाना में गई उन्होंने मेरी कम्प्लेंड दर्ज नहीं करवाई जिस दिन इन्होंने मुझे मारा 21 नवेंबर 2023 में मैं अपने सुस्राल गई अपने चीजे लेने के लिए इन्होंने मुझे धक्के देके घर से निकाल दिया बहुत मारपीट करा आसपस के लोगों को जड़ किया और इन्होंने काफी मारा मेरे मोबाइल तोड़ दिया फिर भी मैंने इनके कम्प्लेंड नी करवाई मैं इकबालपूर में गई थी जो एक हंड़ में कॉल किया था मैंने अपने काल करने के बाद पूलिस आई तब वहां पर थोड़ा मतलब वह मार रहे थे मुझे बहुत आसपस बहुत सिसी टीवी जो भी चेक अप करेंगे तो पदा चल जाएगा बहुत इन्होंने बहुत हंगामा लगाया था मेरे नाम पे कंदी गालियां दे रहे थे मेरी सांस और मेरे सासुल मिलके अनतर कीम हख रहे और सोच्श की का अनकर पेपिजक्स बहुत एक तॉट आस तो फिईकल दे इसको मारने कि कोशिश किया फंदार डालके तो मैं इस बारे मैं कंपलेंड करने की कोशिश की पर मेरी अ मट्या बुरुच के थाना ने भी नहीं ली वह इनलाइस किया। अजिसे वहाद के एक टॉर्चर करने का वजा है। मैं जब कौट मैरेजी हुए उनकी मान ने बोला था तो इसको छोड़ देने के लिए। अबोर्शन कराके छोड़ देने के लिए। पर मैं फेर भी अपने हक के लिए लड़ती रही। क्योंकि मेरे हजबेंट है और मैं इतने दूर से यहां सब छोड़ चाड़ के आई हूँ सब को मना के आई हूँ उसके बाद मैं अपनी इज़त के खाते लड़ती रही सबसे क्या जहाज वगर को कुछ डिमांड्स था? हाँ मेरा जब म्यूचल हुआ तब ही से इन्होंने मुझे फ्लैट लेने के लिए प्रेशर किया जिसके सारे प्रूव है मुझे दो बर तिन बर दिखाया भी गया पर आप लोगों को पता है जो बंगलेदेश से यहां पर टांसफर इजी नहीं है इसलिए मैं कुछ कर नहीं तो नहीं तो तब इन्होंने मिरसाद खराब बैभार स्टार्ट कर दिया आपको जो मारा जया उसका कुछ तस्विये है आपके जी मर पास शादी का डॉक्मेट्ट जो वह ज़रा दर देखा इक है अच्छा जी यह सोशल मैरेज का पिक्चर है और ये कोट मैरेज का यह मेरे गले की निशान, वो छोड़ना भी नहीं चाहते है, और ना ही रखना चाहते है, इसका मतलब है आपको तो पता है, हस्बंड के तौर पर जब चूड़ा जाता है, तो कुछ पॉर्मालिटीज होते है, तो उनको वो पता है, जो लड़की को अगर छोड़ा जाए तो कुछ पॉर्मिलिटीस करना पड़ेगा, इस वज़ा से वो छोड़ना नहीं चाहते है तो आप खुला क्यों नहीं गए देगे जब इतना जुल्म हो रहा है अपके तो वहां मैं खुद जाके कंप्लेन दे के आई हूँ, वहां तक अभी तक कोई प्रोस्टिव नहीं हुआ, एक हप्ता हुआ है वहां पर कंप्लेन दे चुकी हूँ अब क्या नाम क्या है, हजबेट का नाम क्या है? M.D.S.T.A.K.A.M.E.D. और फादर का नाम क्या है? M.D.S.T.A.K.A.M.E.D. अच्छा, यह क्या काम करते हैं? M.D.S.T.A.K.A.M.E.D. यह वहां के काउंसलर, लोकल काउंसलर के पीए है कौन सा काउंसलर नाम है? M.D.S.T.A.K.A.M.E.D. देबुलिना बिश्वास है उनका नाम, वार्ट नमबर 74 है M.D.S.T.A.M.E.D. M.D.S.T.A.K.A.M.E.D. M.D.S.T.A.M.E.D. M.D.S.T.A.K.A.M.E.D. M.D.S.T.A.M.E.D. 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 जबर्दस्ति हो सकती है दो बार एकी बंडे सुशाग्य मेरेज हुआ एक सोशल मेरेज हुआ